Hello my champions of class tenth, बेटा कैसे आप सब लोग? आई थॉरली बिलीव एकदम अच्छे से होंगे और काफ़ी डटे पड़े होंगे आप एकदम मेहनत करने में, पढ़ाई करने में। So this is your mentor Dushyant Bhola sir again in front of you. जैसा कि आपको पता है कि पिछले ही लेक्चर में मैंने आपको जो है इस सेम चैप्टर की सेम चैप्टर की A Triumph of surgery, जिनके ऑथर मैंने आपको बताए थे क्या, जेम्स हेरियट जो थे, इसकी समरी कराई थी। और जैसा कि मैंने आपको प्रॉमिस किया था कि अगले लेक्चर में मैं आपको सेम चैप्टर के क्वेश्चन आंसर करवाऊंगा, जिसका आप काफी समय से इंतजार भी कर रहे थे। तो आ गई है बेटा वो घड़ी। टेंथ क्लास के स्टूडेंट्स मेरे नोटबुक और पेन के साथ एकदम रेडी रहेंगे। और पहला ही बहुत ही खूबसूरत सा छोटा सा आंसर बेटा आपके सामने देखिए क्या पूछा गया है कि why is Mrs Pumphrey worried about Tricki, क्यों परेशान थी वो आपको मैंने बताया भी था। तो लिख लीजिए, आइए आंसर जरा देख लीजिए। Mrs Pumphrey is worried about Tricki because he looks listless, body में एक्टिव नहीं थी और पंफरे को लगता था she thinks that he is suffering from malnutrition. आपने कभी ना कभी जरूर पढ़ा होगा, इन्फेंट्स में होता है ये। जो इन्फेंट्स होते हैं उनके बॉडी में सफिशिएंट मात्रा में प्रोटीन, विटामिन ना जाने के कारण एक बीमारी हो जाती है जिसे बोलते हैं क्या, मैल न्यूट्रिशन, जिसमें काफी वेट लूज हो जाता है, बहुत वीकनेस आ जाती है। How does he treat the dog, कैसे वो ट्रीट करते थे? He takes, he takes the dog to his clinic, doctor के। There he does not give him much food, ज्यादा खाना नहीं दिया जाता था। He keeps him on a strict diet, उस डॉग की डाइट बांध दी गई थी। He keeps him under observation, कि जो ट्रीटमेंट चल रहा है क्या उससे इंप्रूवमेंट है या नहीं है, तो ऑब्जर्वेशन में रखा गया उसको। At the end of the second day Tricki changes, कुछ चेंज दिखे क्या? He start showing some interest in the surroundings. अब ट्रिकी की बॉडी में थोड़ी सी मूवमेंट आनी शुरू हो गई थी। On the third day it whimpers. Clear बेटा? बड़े आगे आइए। Why is he tempted to keep Tricki on a, on as a permanent guest? Tempted का मतलब बहुत चाहना, उत्सुकता। He is tempted to keep Tricki on as a permanent guest because that way they would get eggs, wine, etc. This is supplied by Mrs. Pumphrey, not for them but for ये जो आ रहा था खाने का सामान ट्रिकी के लिए आ रहा था। Mister Herriot does not give these things to Tricki.
Do you think Tricki was enjoying his stay at, at the hospital में क्या तुम्हें लग रहा था कि वो एंजॉय कर रहा होगा नहीं कर रहा होगा? मैंने आपको समरी में भी बताया था ये वाली बात। Yes, Tricki was definitely enjoying his stay at the hospital. He had befriended the gang of shabby, shabby का मतलब होता है भद्दे, clumsy, gang of shabby household dogs. उसके आसपास के जो डॉग्स थे हॉस्पिटल के, अब वो <clears throat> tricky के मित्र बन गए थे, एक गैंग बन गया था, ग्रुप बन गया था। He had found a new joy in being bowled over, tramped on and squashed. वहां पर जो इसकी मूवमेंट थी ट्रिकी की, जो खेल कूद रहा था, उससे काफी मजा आ रहा था। He had also become energetic. He used to play and run all day long with the dogs, जो मैंने आपको बताया था अभी यहां पर। He was having a great time. कहते हैं ना दोस्ती कोई रिश्ता, रिश्ता भी नहीं है, बट इससे बड़ा कोई रिश्ता भी नहीं है। तो दोस्तों की ही कंपनी की वजह से ट्रिकी में एक एनर्जी आ रही थी, क्योंकि हमारी सराउंडिंग्स का काफी असर रहता है हमारे ऊपर। हम किन प्रकार के लोगों के साथ है ये हमारी पर्सनैलिटी को दर्शाता है। भाई अच्छे के साथ अगर हम हैं, ऑब्वियस सी बात है हम भी अच्छा ही करेंगे, और बुरे के साथ है तो ऑब्वियस सी बात है हम भी बुरा ही करेंगे। तो it's very very important to be with good people, good surroundings, good movements, so that you also can become a good human being, even you are. चलिए बात करते हैं लॉन्ग आंसर टाइप की क्वेश्चंस की। This is very important बेटा, जरा देखिएगा। Why did Tricki fall ill? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये कि ट्रिकी बीमार कैसे हुआ था, वाई और क्यों हुआ था। ट्रिकी की जो मालकिन थी, ट्रिकी मिस्ट्रेस मिसेस पंपरे नाम था, मैंने बताया था आपको, वॉज वेरी रिच। ये जो लेडी थी काफी रिच थी, मैंने बताया था आपको समरी में भी। So Tricki lived an affluent life, luxury life, affluent, rich life. He was very greedy for food, लालची। लिख लीजिए इसका मतलब, ग्रीडी का मतलब लालची। और ट्रिकी काफी लालची, लालची भी था फूड के लिए। He could begin to eat food at any hour of the day or night. भाई पैसे की तो दिक्कत थी नहीं इनकी जो मालकिन थी, तो जब जो मन करे दिन में रात में कभी भी वो कुछ भी खा सकता था। He was given no physical exercise, बस खाया और आराम करा। और जब तक हम फिजिकली वर्क नहीं करेंगे तो ऑब्वियस सी बात है हर एक व्यक्ति, चाहे वो एनिमल हो चाहे वो ह्यूमन बीइंग हो, बीमार होना लाजमी है। I understand it's okay, it's good to be having good diet, but diet works when we do physical work. Got it?
So he became hugely fat. ये लाइन सुन के तो मुझे भी हंसी सी आ रही है। अब भाई खाओगे और सो जाओगे, ना चल रहे हो ना दौड़ रहे हो ना कुछ काम कर रहे हो, तो कैसे हो जाओगे? एकदम फूल जाओगे, राइट? तो वो काफी बेचारा फैट हो गया था ट्रिकी। बेचारा मैं क्यों बोल रहा हूं? Because being fat is not a good option. Am I right और रॉन्ग? आई मीन अगर फैट ज्यादा है तो there are 100% chances to fall ill. At this, Mrs. Pumphrey thought that he was suffering from malnutrition. Mrs. Pumphrey को क्या लगा <coughs> कि वो मैलन्यूट्रिशन का शिकार हो गया है, बट वो खाता ज्यादा था। She gave him malt and cod liver oil and a bowl of Horlicks. क्या क्या दिया देखो जरा, मैं, अ, हाईलाइट कर रहा हूं। क्या दिया? ट्रिकी को मॉल्ट दिया, कॉड लिवर ऑयल दिया और बॉल ऑफ हॉर्लिक्स दिया। At night to make him sleep, ताकि ये सब चीजें खा के उसको नींद आ जाए। But she did not think to give him physical exercise. भाई जो देना था वो तो दे दिया, जो नहीं देना था, जो देना था वो नहीं दिया, और जो नहीं देना था वो दे दिया। समझो मेरी बात को आप। कोई व्यक्ति अगर फैट हो रहा है, it's, it's good to have physical exercise rather than dieting. What kind of person do you think the narrator, a veterinary surgeon is? कैसे थे वो नरेटर, किस तरह के पर्सन थे वो? Would you say he is tactful as well as full of common sense? देखते हैं जरा। I think the narrator, a veterinary surgeon, is a very tactful person. काफी टैक्ट थे उनके पास, काफी तरीके थे, नुस्खे थे। He knows how to deal with people, कि लोगों से कैसे डील करनी है उनको अच्छी तरह डॉक्टर को पता था। He adjust himself well to the circumstances, और जैसे हालात वैसे ही वो अपने आप को ढाल लिया करते थे, हालातों में ढाल लिया करते थे। He was a good adapter. जैसा देश वैसा भेष। He immediately understands Tricki's problem. और जैसे ही ट्रिकी उनके पास पहुंचा वो जल्दी से उस ट्रिकी की प्रॉब्लम को समझ गए। Tricki does not suffer from any sort of illness. Tricky को कोई बीमारी, मजे की बात है कि थी ही नहीं। क्या था? The main cause of its illness is overfeeding. कहते हैं ना कि अति हर चीज की बुरी होती है। अति बेटा, हर, आपको अगर दो रोटी की भूख है, अगर आप चार खा लोगे तो आप परेशान रहोगे। आपको अगर एक गिलास पानी की प्यास है, आप तीन पी लोगे पास, अ, पानी ग्लास, तो भी आप परेशान रहोगे। तो हर चीज लिमिट में ही अच्छी लगती है।
He takes the dog to his surgery. There he keeps him in a natural environment में वो ट्रिकी को रखते हैं। The dog gets well under his supervision and natural environment of surgery. अब डॉक्टर जो है यहाँ पर वो उनको डॉग को कहाँ रखते हैं बेटा? नेचुरल एनवायरनमेंट में रखते हैं, ठीक है। तो again surroundings play a very vital role in everybody's life, ठीक है। कभी-कभी हमें समझ में नहीं आता कि हम क्या कर रहे हैं और क्यों कर रहे हैं, बट हमारा कॉमन सेंस इतना होना चाहिए, हमें पता होना चाहिए कि जो हम, जो काम हम करने जा रहे हैं क्या उसमें हमारा भला है या उसमें हमारा नुकसान है। आप समझ पा रहे हैं मेरी बात को? अब आपको भली भांति पता है कि आप टेंथ क्लास बोर्ड्स आप देंगे और आप जितना अच्छे से पढ़ाई करेंगे उतना अच्छे से आपका नंबर आने वाला है और उतना ही अच्छा फिर आपको स्ट्रीम मिलेगी जो आप चाहेंगे, PCM, PCB, commerce, whatsoever. But अभी जो आप कर रहे हैं उसका आउटपुट वो आपको भी पता है, मुझे भी पता है, क्योंकि बेटा हम लोग सोच समझ के कर रहे हैं। मैं भी सोच समझ के ही आपको पढ़ा रहा हूं और आप भी सोच समझ के ही मेरे से पढ़ रहे हैं। Getting the point? तो थिंक बिफोर यू डू, किसी भी काम को करने से पहले उसका अंजाम सोच लेना चाहिए। बट यहां पर ट्रिकी के मिस्ट्रेस ने नहीं सोचा कि अगर ये ज्यादा ओवरफीड कर लेगा तो इसकी कहीं ना कहीं इसकी फिजिक को हार्म होगा, और वही हुआ अंत में आके कि ट्रिकी काफी फैट हो गया था और फैट होने की वजह से he was being very lethargic, lazy, है ना। तो मैं तो आपसे भी कह रहा हूं डाइट का ध्यान रखिए और जहां तक हो सके फिजिकल जो है वर्कआउट बिल्कुल करिए, थोड़ा टाइम निकालिए आप, ताकि आपका मेंटल और आपका बॉडी दोनों तंदुरुस्त रहे, बहुत एक्टिवली काम करे। ट्रू फॉल्स पे आगे बेटा, the, the name of the dog is Tricky, बिल्कुल ठीक है, ट्रू है ये। <coughs> Mrs Pumphrey was the mistress of Tricky, बिल्कुल अभी बात भी कर चुके हैं हम। The narrator is rich like Tricky's mistress, no. Due to over eating या over feeding and not giving exercise to Tricky he gets ill, बिल्कुल ठीक है। मिस्टर हैरियट जो नरेटर है of the story is a professor, no not at all. वो प्रोफेसर नहीं थे बेटा, वो डॉक्टर थे। क्या थे वो? डॉक्टर थे।
चलिए आइए, अंत में आपका ये कुछ फिल इन द ब्लैंक दे रखे हैं, सिर्फ दो दे रखे हैं, तो आइए देखते हैं क्या बोल रहे हैं ये। Mrs Pumphrey is worried about Tricki's health, therefore she, मतलब अभी ट्रिकी पूरा फुल ऑफ लाइफ है, एक्टिव है। The immediate step taken by Mister Herriot to save Tricki at the surgery was, जो मैंने आपको कहा था, देखिए मिस्टर हैरियट काफी क्या थे, टैक्टफुल थे, उनके पास काफी टेक्स्ट थे, काफी ट्रिक्स थी, वो पेशेंट को देखते ही पहचान जाते थे कि एक्चुअल में प्रॉब्लम क्या है, क्या इसका ट्रीटमेंट करना है, मेडिसिन देनी है या फिर इसको नेचुरल एनवायरनमेंट में रखना है। Was not giving him anything to eat for 2 days, क्योंकि ऑलरेडी ट्रिकी ओवर फीड हो चुका था, तो मिस्टर हैरियट ने उसको 2 दिन तक खाना प्रॉपर डाइट नहीं दी, मतलब। ठीक है बेटा, चलिए ये अब आपका चैप्टर कंप्लीट हो गया है, समरी प्लस क्वेश्चन आंसर। और अगले ही लेक्चर में आपके, आपसे मैं मिल रहा हूं एक नए दिन और एक नए चैप्टर के साथ। टिल देन मैं आपको हमेशा बोलता हूं, keep learning, keep revising, keep reviewing the videos and all, so that there are 100% chances for obtaining very handsome marks like you. Got it? So this is your mentor Dushyant Bora sir signing off. Better take care. Bye bye.